नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। क्या हो जब सियासत के दो कट्टर दुश्मनों की दोस्ती नजर आने लगे, झटका तो लगना तय ही है। कुछ ऐसा ही दिखा तेजस्वी यादव की इफ्तार पार्टी में, जहां कट्टर दुश्मन lalan singh के गमछे को लालू प्रसाद यादव की पत्नी और bihar के पूर्व मुख्यमंत्री rabri devi सुलझाती हुई नजर आई। फिर क्या था, पूरे मीडिया की नजरें rabri devi पर जा टिकी, सब लोग उनकी तरफ देख रहे थे। lalan singh एक जमाने में rabri devi के कट्टर दुश्मन हुआ करते थे और दोनों की आमने-सामने की लड़ाई चलती थी। और चारा घोटाले के वक्त जब lalan singh ने ही कई बड़े बयान दिए थे, तब भी दोनों की दुश्मनी साफ-साफ झलक रही थी। पर आज सियासत के ये दो बड़े दुश्मन सियासी दोस्त बन चुके हैं। इसीलिए सच कहा जाता है कि सियासत किसी की नहीं होती और इस सियासी खेल में ना कोई दुश्मन होता है ना कोई दोस्त। सियासत संभावनाओं का खेल है, यहाँ सिर्फ और सिर्फ संभावनाएं ही काम आती हैं। तस्वीरों में देखिए किस तरीके से जब तेजस्वी यादव lalan singh को गमछा ओढ़ा रहे थे तो वो गमछा उलझ गया था और rabri devi पीछे से बैठी-बैठी उसे सुलझाने में लगी हुई हो, मानो कि एक कितने पुराने दोस्त वापस मिले हों। बीती शाम राबड़ी आवास में इफ्तार पार्टी का महाआयोजन किया गया, जहां हजारों की संख्या में भीड़ का जुटान हुआ, तो वहीं कई गणमान्य इस इफ्तार पार्टी में उपस्थिति देने पहुंचे थे। तेजस्वी यादव की तरफ से आयोजित इस इफ्तार पार्टी में कई ऐसी तस्वीरें हैं जो कई सवाल खड़े करती है, जो कई बड़े संकेत देती है और जो कि बेहद दिलचस्प है। उसमें से एक तस्वीर ये भी है जहां rabri devi lalan singh के गमछे को ठीक करती हुई नजर आ रही है। rabri devi bihar की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं और आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की पत्नी हैं। और, और जिस वक्त rabri devi राजनीति में थी उस वक्त lalan singh राजनीति में बेहद सक्रिय थे। lalan singh और rabri devi लंबे समय से एक राजनीतिज्ञ है, जहां दोनों ने कई बड़े उतार चढ़ाव देखे हैं। लेकिन आज bihar में महागठबंधन की सरकार है, जहां आरजेडी bihar की नंबर वन पार्टी होने के साथ-साथ महागठबंधन में बड़े भाई की भूमिका में खड़ी है। और इस चाचा भतीजे की सरकार में जो अपनापन, जो प्यार और जो सौहार्द देखने को मिल रहा है वो कई बड़े सवाल खड़े करता है और बीजेपी के लिए एक तरीके से वो चिंता का विषय भी है। हालांकि आने वाले दिनों में कब क्या और किस समय हो जाए ये कोई नहीं जानता, लेकिन फिलहाल की स्थिति ये बयां कर रही है कि आरजेडी अपनी हाथ खुद आगे कर रही है जदयू से दोस्ती करने के लिए और इस बार की दोस्ती लंबी चलेगी, ये आरजेडी की तरफ से संकेत है। देखने वाली बात ये होगी कि आने वाले दिनों में क्या कुछ होता है। फिलहाल इस तस्वीर पर एक बार फिर गौर फरमाइएगा, जरा देखिए Rabri Devi किस तरीके से पीछे बैठे बैठे Lalan Singh की गमछी को जरा ठीक कर रही हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।